जब इंसान अपने सच्चे और अच्छे होने पे भी बहुत पच्टाता है। वही तुमें तोड कर जाएगा। जिस व्यक्ति के पास हमेशा एक ही चहरा होता है उसे कभी तनाव नहीं होता। तनाव सदा उसे होता है जो बार-बार चहरे बदलता रहता है। भगवान सब देख रहे हैं। जो लोग दूसरों की भावनाओं के साथ कहलते हैं उन्हें सजा जरूर मिलेगी। लिबास से भी सस्ते हो गए है रिष्टे लोग बार-बार बदलते रहते हैं। व्यस्त रहने से इंसान के आदे तो कम हो जाते हैं। प्यार था तो पता नहीं पर खुदा ने दोस्त ऐसे दिये हैं जो मुहपत को भी मात दे सकें। बस इतना बता दो कि इंतजार करूं या तुम्हारी तरह मैं भी बदल जाओं। सारी दुनिया के रूट जाने से मुझे कोई तकलीफ नहीं होती। बस एक तेरा खामोश रहना मुझे बहुत तकलीफ देता है। कभी कभी किसी पर बहुत जादा भरोसा करना मौत का कारण भी बन जाता है। तूट जाना इस्तमाल हो जाने से जादा बहतर होता है। करीब सरफ उनके रहना जो आपसे दूर ना रह सके। जो लोग बहुत ज़्यादा मीठे होते हैं वो लोग बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं लोग किसी एक इन्सान को खुषने के डर से पता नहीं कितनी बार अपनी सेल्फ रिज्पेक को ही खो देते हैं हस्रते कुछ और हैं वक्त की इलतजा कुछ और है कौन जी सका है जिन्दगी अपने मुताबक दिल चाहता कुछ और है और होता कुछ और है कभी अकेले बैट कर देखना लफजों से जादा आंसू निकलते हैं जहां तूटे दिलों की मरमत हो सके एक दिन शहर में एक ऐसी दुकान खोलूंगा मुह उसी का करो जिस पर आपका अधिकार हो जिस पर आपका अधिकार ही नहीं उसका मुह भी नहीं करना चाहिए आज तुमने एहसास करा ही दिया कि मैं तुमारे लिए कुछ भी नहीं ज्यानी और अज्यानी दोनों को समझाया जा सकता है लेकिन अभिमानी को कोई भी नहीं समझा सकता उसे सिरफ वक्त ही समझा सकता है अगर मन में संतोष है तो चार रोटी और दो कपड़े में भी आनंद है और अगर लालच है तो चाहे सारी दुनिया की दौलत भी क्योंना मिल जाए तो भी जिन्दगी से टेंशन कभी नहीं जाने वाली इतने कमजोर मत बनो कि कोई आपको तोड़ सके बलकि इतने मजबूत बनो कि आपको तोड़ने वाला खुद ही तूट जाए शेर के साथ रहोगे तो वो जिन्दगी में संगर्श करना सिखाएगा लेकिन अगर किसी घरे के साथ रहोगे तो वो हालातों के सामने जुकना सिखाएगा आज के जमाने में खुश सिरफ वही है जो मतलबी बन कर जीता है अभी तो इश्क से निकाला है खुद को खुद से इश्क को निकालना अभी बाकी है उन लोगों से दूरी बना कर रखो जो कभी स्विकार नहीं करते कि वो गलत है बल्कि हमेशा आपको ये महसूस कराने की कोशिश करते है ये सारी गलती सिर्फ आपकी है स्पीड ब्रेकर कितना भी बढ़ा हो लेकिन अगर आपकी गाड़ी की स्पीड अगर कम हो तो जटका नहीं लगता उसी तरह मुसीबत चाहे कितनी भी बढ़ी हो लेकिन अगर आप शांती से विचार करके जिन्दगी में आगे बढ़ेंगे तो कोई भी मुसीबत आपको कभी जटका नहीं देगी जो उड़ने का शौक रखते हैं वो किरने का खाफ कभी नहीं रखते उम्मीद न रखना सचे प्यार से ऐ दोस बड़े प्यार से दोखा देते हैं शिद्दत से चाहने वाले सब्र रखो सफलता और इतिहास बनने में वक्त लगता है उम्मीद के आसरे में रहना पसंद नहीं मुझे मैं अपनी महनत से अपना आशियाना खुद बनाऊंगा सच्ची चाहत सिरफ वही है कि जिसे पालेने के बाद किसी की चाहत ना रहे मैं सिरफ वही तक अच्छा हूँ जहां तक आप अपनी आउकात न बोले पाइदा बड़ी गिरी हुई चीज है हर कोई उठाने की कोशिश करता है जब आप किसी को हद से जादा एहमियत दे रहे होते हैं तब आप अपनी एहमियत उनकी नजरों में को रहे होते हैं जिन घरों में दिमाग का शासन चलता हो वहां रिष्टे हार जाते हैं कुछ बाते एसी होती हैं जिने बोलने वाला तो भूल जाता है वगर सुनने वाले इंसान के मन में तीर की तरह चुप जाती है किसी को अपनी जिन्दगी से जाने देना जान देने से ज़दा दर्द देता है भरोसा अगर एक बार टूट जाए तो दुबारा कितनी भी कोशिश कर लो कभी पहले जैसा नहीं हो सकता मतलब की बाते तो सबसे हो जाती है जिससे बे मतलब की बाते हो वही खास होता है अब तो दर्द सेहने की आदत सी पड़ गई है अब किसी से भी धर्द बातने की जरुनत ही नहीं पड़ती वक्त खराब था इसमें सवाल कैसा अरे आपने ही गैर निकले इसमें मलाल कैसा मुझे माथ पसंद है आप मान नहीं दुश्मन चलेगा लेकिन गदार नहीं किसी को इतना भी मजबूर मत करो कि वो अपनी चुपी तोड़कर तुमारी दज्जियां उणा दे कौन सुनता है यूँ बेवज़े मेरी इंशायरियों को कोई इन में अपना दर्द ढूनता है कोई इन में अपनी महबब ढूनता है कभी कभी में दिल के हालात भी कह देता हूँ हर वक्त वह वह की मुझे क्वाहिश नहीं है जिन्दगी में अपनी जगए बदलो एक पानी की बोतल दुकान पर 20 रुपए में मिलती है वही पानी की बोतल बोटल में 40 रुपए की एरपोर्ट पे 50 रुपए की और इसी तरह अगर आपको अपनी वैल्यू कहीं कम फील हो रही है वो जिन्दगी में अपनी जगए बदलो आपकी वैल्यू अपने आप बदल जाएगी दुक तो तब आता है जब याद आता है कि हमने जिन्दगी के जिनसे सारे सीक्रिट्स शेयर कर दिये उनसे अब बात तक नहीं होती कभी कभी मुझे खुट की याद आ जाती है कितना खुश रहा करता था मैं सच्चा हमसफर चहरे का नहीं दिल का दिवाना होता है तब बहुत देर हो चुकी होगी जब तुमें हम समझ में आएगे एक बात बोलू कभी भी अपने रिष्टों के पुराने मैसेज मत पढ़ना बहुत तकलीफ होती है बात महबबत और एहसास की होती है वरना मैसेज तो कमपनी वाले भी करते हैं अगर गलत को गलत कहने की हिम्मत नहीं तो तुम्हारी सारी ताकत बेकार है चलो दिल की अदला बदली कर लेते हैं तड़ब क्या होती है तुम खुद समझ जाओगे बहुत कुछ हासल करने में इतना कुछ छूट जाता है आप किसी को भी अपनी जंदगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाए तो कि जब वो इनसान बदलता है तो आप उनसे नफरत नहीं करते बल्कि अपने आपसे नफरत करने लगते हैं बात बात पर गुसा करने वाले लोग वही होते हैं जिने हमेशा कुछ से ज़ादा किसी और की फिक्र रहती है बच्पन में कहानी सुनकर सोते थे आज अपनी ही कहानी पर रोकर सोते हैं पता नहीं क्यों छोड़के चले जाते हैं वो लोग जिने हम जिन्दगी समझ कर कभी खोना नहीं चाते दोस्त वो होता है जिसके साथ बाते खुल कर की जा सके ना कि संभल कर करनी पड़े कोई भी अपना नहीं होता यहां सब टाइम पास करने के लिए हमें अपना बनाते हैं दूर रहना है मुझे उन सब से जो मेरे साथ रहकर भी मेरे साथ नहीं है जो तुम्हारा मूल्य ना समझे उसके सामने जबर्दस्ती कभी अपना प्रेम मन दिखाओ मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं बस कोई था जिससे ये उम्मीद नहीं थी अच्छे लोगों का हमारी जिंदगी में आना हमारी किस्मत होती है और उन्हें संभाव कर रखना हमारा हुनर होता है कटना पीषना और निचोड़ा जाना अंतिम बून तक जिंदगी बनकर जिंदगी ही चीन ली तुमने प्यार की कदर तुझे तब होगी जब तेरा इश्क तेरे सामने किसी और का हो जाएगा ठोकर रिखाता हूँ पर शान से चलता हूँ मैं कुले आसमान के नीचे सीना तान के चलता हूँ करता वही हूँ जो मुझे पसंद है माना की उम्र कम है लेकिन होसले बुलंद है जिंदगी है तो आसान कैसे होगी आसान हो गई तो फिर जिंदगी कैसे होगी आज के युग में अमीर का अपराद गलती माना जाता है और गरीब की गलती भी अपराध मानी जाती है कोई ऐसा सेनिटाइजर भी बनाओ जिससे मन का मैल और दिल की नफरत भी दुल जाए इसी इनसान के पीछे भाग कर अपनी वैल्यू कभी कम मत करो क्योंकि जो आपका है वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा नफरत की एक बात बहुत अच्छी है कि ये महबबत की तरह जूटी नहीं होती कितनी अजीब बात है ना लोग कुछ पल खुश होने के लिए पूरी सिंदगी दुखी रहते हैं इस जिंदगी मा जैसी होनी चाहिए किसी को कोई फरक नहीं पढ़ता कि दूसरों के पास कैसी है सब को बस यहीं लगता है कि मेरी वाली सबसे अच्छी है शरारते करो साजिशे नहीं हम शरीफ जरूर हैं लेकिन बेवकूफ नहीं जब इनसान का दिल तूटता है ना सिर्फ दिल ही नहीं तूटता उसके साथ उसका भरोसा और लगाव भी तूट जाता है जो सिर्फ आप से होता है परमशत्रू से भी ज़्यादा खतरनाथ होता है गलत दिशा में भटकता हुआ मन रिष्टों को इस कदर आजमा चुके हैं कि अब अकेले पन से महबबत सी हो गई है जिसके पास ज़्यादा अप्शन्स होते हैं वो किसी एक की फीलिंग कभी नहीं समझ पाते किसी के लिए इतना भी क्या तूटना कि खुद के लिए मुस्कुरा ही ना पाओ हमेशा किस्मत ही घराब नहीं होती कई बार हम फैसले ही गलत ले लेते हैं लोग अगर थोड़े से काबिल हो जाते हैं तो दूसरों को बेवकूफ समझने लगते हैं आदमी के शब्द नहीं बोलते बलती उसका वक्त बोलता है नजाने किस बात पे इंसान को नाज है जो आकरी सफर के लिए भी दूसरों का महताज है नजर भी क्या चीज़ है ये उसी को ढूनती है जो इसे नजर अंदास करता है आशिक पैर पकड़ते हैं मेरे मैं महाब्बत भूलाने का हुनर सिखाता हूँ तालुकात बढ़ाने हैं तो कुछ आज़तें बुरी रखो एब ना हो तो लोग महफिलों में नहीं बुलाते बजह चाहे जो भी हो दोखा आखिर दोखा ही होता है रिष्टों की खुबसूरती एक दूसरे की बात समझने में है फुद जिसा इंसान तलाश करोगे तो अकेले रह जाओगे दूरिया माएने नहीं रखती जब दिल एक दूसरे से वफादार हो आज के जमाने में ज़ादा अच्छा होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है गिराने वाले अगर अपने हों तो संभलने में बहुत वक्त लगता है आज के जमाने में लोग आपकी कदर तप करते हैं जब उनको आपकी जरूरत होती है खुश रहना सीखो इससे पहले की उदास रहना आपकी आदत बन जाए गोई अगर आपसे कहे कि आप बदल गए हो तो 95% चांसे यह हैं कि आपने सिर्फ वो चीज़े करनी बंद कर दी हैं जो उन्हें आपसे चाहिये थी बाकी आप में कुछ नहीं बदला लौटे वो लोग हैं जो रूट कर चले जाते हैं तूट कर जाने वाला कभी लौट कर नहीं आता कुछ लोग हमारा दिल रोज दुखाते हैं लेकिन फिर भी हम उनसे बात करके खुश हो जाते हैं जो अपनों के सताय होते हैं, अपनों के ठुकराय होते हैं, वो बहुत कढ़ोर हो जाते हैं, दिल से भी और बोली से भी, उम्मीद तकलीफ तो बहुत देती हैं, पर न चाने क्यों, इस दिल को फिर भी उम्मीद रहती हैं, पनावटी रिष्टों से कई गुना बहतर है, कि आ आप अकेले ही रहना सीखो महब्बत और नफरत तहने को तो दो मामूली शर्द है लेकिन यही दो शर्द इनसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं समय बताने वाले तो बहुत मिलेंगे लेकिन समय पे काम आने वाले बहुत कम मिलेंगे तुफान का आना भी जरूरी है जिन्दगी में अभी तो पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है मैंने हर किस्नों के लोग देखे हैं अपनी जिन्दगी में मदद लेकर शुक्रिया बोलने वाले भी और मदद लेकर बेवकूफ बोलने वाले भी वक्त से पहले मिली चीज़ें अपना मुल्यक हो देती है और वक्त के बाद मिली चीज़ें अपना महत्वक हो देती है मुझे ना जुकने का शौक है ना जुकाने का शौक है कुछ एहसास दिल से जुड़े हैं बस उन्हें निम्हाने का शौट है दिखते तो यहां सभी इंसान है बस फर्क इतना है कि कुछ जखम देते हैं और कुछ जखमों को भरते हैं फिर से उसी मोड से शुरू करनी है जिन्दगी जहां सारा शहर अपना था और तुम अजनबी थे जब आप बोलते कम और सुनते ज़ादा हो वो आप लोगों को ज़ादा पसंद आने लगते हो अरे मन होना चाहिए किसी से बात करने का वक्त तो अपने आप मिल जाता है जिन्दगी में पच्टाना छोड़ो बलकि कुछ ऐसा करो कि आपको छोड़ने वाला पच्टा है समय और शब्द दोनों का उप्योग लापरवाही से मत करो ये दोनों ना दुबारा आते हैं ना दुबारा मौका देते हैं ऐसे लोगों से समल कर रहना जो आपके सामने आपके साथ है और आपके पीछे आपके खिलाफ है अभी कभी समझ नहीं आता कि अच्छे इंसान के साथ किसमत हमेशा बुरा खेल क्यूं खेलती है प्यार करना एक कला है और ये प्यार कभी मत करना ये मेरी सला है इतने अफसोस की बात है जब कहीं वफादारी का जिक्र होता है तो हम इनसान कुट्टों की मिसाल देते हैं ना हग दो किसी को इतना कि आपको तकलीफ हो जाए और ना वक्त दो इतना किसी को कि उसको गुरूर हो जाए करेले से कड़वे लोग कई बार मुसीबत में काम आ जाते हैं और शक्कर से मीठे लोग वक्त पर अक्सर दोखा दे जाते हैं जिने आपके दर्द का एहसास ही ना हो उनसे शिकायत करना बिल्कुल बेकार है जिन्दगी कितनी भी बूरी क्यों न हो जब तक कोई अपना साथ देता है तब तक सब अच्छा लगता है हर इंसान की दो कहानिया होती है एक वो जो सब को सुनाता है और दूसरा वो जो सब से चुपाता है मौन सब से अच्छा जवाब है उस इंसान के लिए जो आपके शब्दों का मोल नहीं समझता है जीवन में आप अपने आपको मजबूत बनाईए दूसरों के भरों से बैठे रहना आपको बरबाद कर देगा मेरा गुसा और मेरा प्यार सरफ उन लोगों के लिए है जिने में अपना समझता हूँ लोग हमेशा उसे खुने से डरते हैं जो उनका होता ही नहीं है जिन्दगी में चाहे आप दस बार फैल हो जाओ या सौ बार फैल हो जाओ पर कसम खालो या अपनी जिन्दगी में आम आदमी बन कर नहीं जीना है रेम बहुत दुरलब है उसे पकड़ कर रखो प्रोद बहुत खराब है उसे दबा कर रखो डर बहुत भयानक है उसका सामना करना सीखो टेंशन, डेप्रेशन और बेचेनी इनसान को तभी होती है जब वो खुद के लिए कम और दूसरों के लिए ज़ादा सोचता है सबर करना वही मजा लेता है सबको अच्छा समझ लेना ये मेरी सबसे बुरी आदत है आपके पास बस पैसा होना चाहिए क्योंकि भावनाओं की यहां किसी को कोई गदर नहीं है जो व्यक्ति अपने पास होने वाली चीजों से संतोष नहीं है उसे भविश्य में मिलने वाली चीजों से भी अभी संतोष नहीं होगा दूसरों को अगर अपनी जिंदगी में कीमती बनाओगे तो आप खुद उनकी जिंदगी में सस्ते हो जाओगे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट जितनी गिराओगे लोग आपको उतना ही और मजबूर करेंगे बुरावक आपको कमजोर नहीं बलकि चैंपियन बनना सिखाता है बस यही फर्क है हम दोनों में वो हमें फुर्सत में याद करते हैं और हमें उनकी यादों से फुर्सत नहीं मिलती वो तुम नहीं मेरी उमीदे थी जिसने मेरा सबसे ज़ादा दिल दुखाया था प्यार वादों से नहीं आहसास से काइम रहता है कुश दिखने की जबरदस्ती में इंसान और भी ज़ादा अधास हो जाता है अब तो मजब कोई ऐसा भी चलाया जाए जिसमें इंसान को इंसान बनाया जाए चाहे कोई कितना भी आपका अपना हो लेकिन सबसे पहले वो अपना फाइदा ही देखता है अकसर गुम हो जाया करते हैं पुराने रिष्टे एक नए रिष्टे में बन जाने के बाद कुछ लोग जूट भी इतने विश्वास के साथ बोलते हैं कि आप पहचान ही नहीं पाते कि वो इंसान आपसे जूट बोल रहा है लोगों को आपकी कदर तब होती है जब बहुत देर हो चुकी होती है विश्वास जीतने में तो पूरी जिन्दगी लग जाती है लेकिन उसे तोड़ने के लिए एक पल ही काफी होता है बदलना तो तह है हर चीज़ बदलती है किसी का दिल बदल जाता है और किसी के दिन बदल जाते है लोग इत्वाक से सरफ मिलते हैं लेकिन बिछडते सब अपनी मरजी से है भूलना सीख लीजे जनाब इसी में आपका फायदा है क्योंकि ये दुनिया भी आपके साथ यही करने वाली है एक वक्त के बाद या तो दर्द खत्म हो जाता है या इनसान ही खत्म हो जाता है चरण उनके चूने चाहिए जिनके आचरण पवित्र हो किसी की आदत होना महब्बत होने से भी ज़ादा खत्रनाक होता है जो चीज आसानी से मिल जाती है न इनसान उसकी कभी कदर नहीं करता मतलब के रिष्टे जितने जल्दी बनते हैं उतने ही जल्दी तूट भी जाते हैं भ्रमन्ड और एहंकार की वज़े से इनसान खुद ही अपने दिष्टों को बिगाड़ लेता है इनसान कभी भीड में नहीं खोता इनसान खोता तब है जब वो अकिला होता है कमजोर होते हैं कुछ इनसान जहां गुसा आना चाहिए वहां पर रो देते हैं अभी कभी बहुत कुछ होता है बोलने को लेकिन मन की बात मन में ही रह जाती है मैंने कभी किसी को आजमाया ही नहीं जितना प्यार दिया उतना प्यार कभी पाया ही नहीं किसी को मेरी भी कभी कमी महसूस हो, शायद खुदा ने ऐसा मुझे बनाया ही नहीं आप चाहे कितना भी शिद्दस से निभालो रिष्टे, लेकिन बदलने वाला इंसान फिर भी बदल जाता है भुलने वाले तो सारे बच गए मर तो वो गए जो अपनी महपत को भुला न सके सच्चे दिल से तूट कर चाहने वाले आखिर में अकसर खुद ही तूट जाते हैं कपडों की मैचिंग बिठाने से सरफ शरीर सुन्दर दिखेगा रिष्टों और हालातों से मैचिंग बिठा लीजिए आपकी पूरी जिन्दगी सुन्दर हो जाएगी जूटी उम्मीद देने से बहतर है इस सच बोलकर आप मना कर दो जिन्दगी में गलत फहमी रखना गलती करने से ज़ादा खतरनाक होता है अगर आप खुश रहना चाहते हो तो अपनी जिन्दगी के फैसले अपनी परिस्तियों को देख कर ले दुनिया को देख कर अगर फैसले करोगे तो हमेशा दुखी रहोगे जिन्दगी होती तो अपनी ही है और इसे जीना दूसरों के लिए पढ़ता है लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करते हैं इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर रखना चाहिए आप क्या है ये जरूरी नहीं है लेकिन आप में क्या है ये बहुत जरूरी है पीता हुआ कल आपके दिमाग में है और आने वाला कल आपके हाथ में है बून सा जीवन है इन्सान का लेकिन अहनकार सागर से भी वड़ा है यहां हर एक शक्स मुसाफिर है एक दिन यादों से भी चला जाता है पीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता पर पीते हुए कल में लोगों का बरताव हर वक्त याद आता है लोगों से जादा उम्मीद मत रखो परना हमेशा उदास रहोगे और लोगों को जरा भी फर्क नहीं पड़ेगा ये रिष्टे भी अजीब होते हैं बिना विश्वास के शुरू नहीं होते और बिना दोखे के खत्म नहीं होते मुसीबत के समय मदद का दिखावा करने वाले लोग अक्सर आपकी तबाही को देखकर बहुत कोश होते हैं हरुसा तो अपनी सांसों का भी नहीं है और हम इनसानों पर कर लेते हैं अब मुझे तकलीफ नहीं होती चाहे कितनी ही उचाईयों से मुझे गिराया जाए क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है जिन पर मुझे कुछ से ज़ादा यकीन था जो आपकी भावनाओं को समझ कर भी आपको तकलीफ देता हो वो आपका कभी नहीं हो सकता आपका विश्वास चटान भी हिला सकता है और आपका शक आपके रिष्टों में चटान खड़ी कर सकता है आपका भी ये मत सोचो कि आप अकेले हो बल्कि ये सोचो कि आप अकेले ही काफी हो जाया ना करो अपने अलफाज हर किसी के लिए बस खामोश रह कर देखो कि आपको समझता कौन है एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान दर्द सहना भी सीख जाता है रूटने का हग तो अपने ही देते हैं परायों के सामने तो मुस्कुराना ही पड़ता है किसी को चाहना गलत नहीं होता लेकिन किसी को चाहकर छोड़ देना बहुत गलत होता है मैं जब डूबा तो समंदर को भी हैरत होई कि अजीब शक्स है किसी को पुकारता ही नहीं जो इंसान हमेशा खामोश रहता है वो अपनी खामोशी में भी सब कुछ कह जाता है सच्चा प्यार अक्सर गलत लोगों से ही होता है केवल जिद की एक गाट खुल जाए तो उल्जे हुए सारे रिष्टे सुलच जाए सबर की एक बात बहुत अच्छी होती है जब वो आ जाता है तो फिर किसी चीज़ की इच्छा नहीं रहती अच्छे लोग खुशियां दे जाते हैं और बुरे लोग